हेलो दोस्तों, आज के current affairs के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। इसे वर्ष 1965 में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया था। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए जो इसका स्टेटमेंट फर्स्ट है वो सही है। ठीक है, देखिए कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान मध्य असम में 430 किलोमीटर वर्ग के क्षेत्रफल में फैला है। इस उद्यान में भारत के एक सींग वाले गैंडे का निवास है। देखिए वर्ष 1985 में कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया। ठीक है, इसके शामिल होने के बाद वर्ष 2018 में यहाँ पहली आर्द्रभूमि पक्षी गणना का आयोजन किया गया था। उद्यान में लगभग 250 से अधिक मौसमी जल निकाय हैं। इसके अलावा डीप होलू नदी इसके मध्य में बहती है। विश्व के 2/3 एक सींग वाले गैंडे कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। देखिए यह चर्चा में क्यों है कांजीरंगा नेशनल पार्क अभी? देखिए 9 से 10 जनवरी 2020 को कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में दूसरी आर्द्रभूमि पक्षी गणना हुई, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में 96 प्रजातियों तथा 80 परिवारों से संबंधित पक्षियों की कुल संख्या 19,225 दर्ज की गई है। ठीक है, आइए देखते हैं इस असम में और भी राष्ट्रीय उद्यान है, उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए ये है आपका डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान, ये आपका स्टेब्लिश्ड हुआ था 1999 में। ठीक है, कांजीरंगा नेशनल पार्क ये आपका स्टेब्लिश्ड हुआ था 1908 में। मानस नेशनल पार्क ये आपका स्टेब्लिश्ड हुआ था 1990 में। Nameri national park, Nameri national park देखिए ये आपका स्टेब्लिश्ड हुआ था 1978 में। औरंग नेशनल पार्क ये आपका स्टेब्लिश हुआ था 1985 में। बात करते हैं असम के बॉर्डर की। देखिए इसके साथ दो इंटरनेशनल बॉर्डर लगते हैं, एक तो लगता है भूटान और दूसरा लगता है बांग्लादेश। इसके साथ स्टेट बॉर्डर की बात करते हैं, देखिए अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और वेस्ट बंगाल। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, केंद्रीय दुर्घटना डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली निम्नलिखित में से किन राज्यों में प्रारंभिक तौर पर लागू की जाएगी? कर्नाटक, पंजाब, महाराष्ट्र, असम। देखिए जो इसका सही आंसर है वो है कर्नाटक और महाराष्ट्र। ठीक है, देखिए, केंद्रीय दुर्घटना डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली में 6 राज्यों, जिसमें है आपका कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में प्रारंभ की जाएगी। देखिए, ये चर्चा में क्यों है? अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय दुर्घटना डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली की शुरुआत की है, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। IRAD के परीक्षण के आधार पर इसमें सुधार किया जाएगा तथा इसके बाद इसे देश भर में लागू किया जाएगा। यह जो प्रणाली है, इसकी शुरुआत सड़क सुरक्षा में सुधार लाने और सड़क सुरक्षा के संदर्भ में जन सामान्य तथा विशेष रूप से युवाओं में जागरूकता पैदा करने के लिए पूरे देश में 11 से 17 जनवरी तक मनाए जा रहे 31वें राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह के दौरान की गई है। देखिए, इसके लिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास ने सड़क दुर्घटनाओं के एक एकीकृत डेटाबेस नामक एक सूचना प्रौद्योगिकी आधारित डेटाबेस तैयार किया है। इस प्रणाली को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा क्रियान्वित किया जाएगा। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 3, Economist Intelligence Unit के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसकी स्थापना वर्ष 1946 में की गई। इसका मुख्यालय लंदन में है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए, इसके दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ठीक है, देखिए, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की स्थापना इकोनॉमिस्ट ग्रुप के तहत वर्ष 1946 में की गई थी। ठीक है, इसका जो कार्य है पूर्वानुमान और सलाहकारी सेवाएं प्रदान करना है। इसका जो मुख्यालय है वो है आपके लंदन में। देखिए, ये चर्चा में क्यों है? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की रैंकिंग के अनुसार केरल का शहर मलप्पुरम विश्व के सबसे तेजी से बढ़ते शहरी क्षेत्र में से एक है, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। यूएनपीडी के आंकड़ों के आधार पर इस सूची को इसलिए असामान्य माना गया क्योंकि नीति आयोग द्वारा वर्ष 2016 में जारी आंकड़ों के अनुसार केरल के कुल प्रजनन दर 1.8 रही, जो कि 2.1 की प्रतिस्थापन दर से कम थी। EIU द्वारा प्रदत्त रैंकिंग के अनुसार केरल के 3 शहर मलप्पुरम, कोझिकोड और कोलम जनसंख्या वृद्धि दर के मामले में विश्व के शीर्ष 10 सबसे तेजी से बढ़ते शहरी क्षेत्रों में से एक है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, नियॉन नामक कृत्रिम मानव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे सैमसंग कंपनी द्वारा विकसित किया गया। यह कोर आर्थिक तकनीक पर आधारित है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए, इसके दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ठीक है, देखिए, अभी हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका के लॉस वेगस में आयोजित वार्षिक उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स शो 2020 में नियॉन नामक विश्व का पहला कृत्रिम मानव पेश किया गया। नियॉन को सैमसंग कंपनी के स्टार लैब के CEO Pranav मिस्त्री की अध्यक्षता में बनाया गया है। देखिए, नियॉन शब्द नियो नया प्लस ह्यूमन मानव से मिलकर बना है। अभी इसे उपभोक्ताओं द्वारा नियंत्रित करने पर आभासी मानवीय भावनाओं को प्रदर्शित करता है, किंतु नियॉन को पूरी तरह से स्वायत्त रूप से संचालित किया जाएगा, जिससे यह भावनाओं को प्रदर्शित करने, कौशल सीखने, स्मृति का निर्माण करने और स्वायत्त निर्णय लेने के लिए प्रतिबद्ध होगा। देखिए, नियॉन कोर R3 तकनीक पर आधारित है। इसका तात्पर्य विश्वसनीयता, रियल टाइम और प्रतिक्रिया है। इस तकनीक के द्वारा नियॉन पल भर में प्रतिक्रिया देने में समर्थ है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, सासा समिति निम्नलिखित में से किस विषय से संबंधित है? आपके ऑप्शंस हैं कर सुधार, सुरक्षा विश्लेषण और निवेश प्रबंधन, बैंकिंग क्षेत्र में सुधार, जनजातीय समुदाय। देखिए, जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, जनजातीय समुदाय। देखिए, भारत राज्य के लिए यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि समाज के सभी वर्ग देश की आर्थिक और सामाजिक समृद्धि में हिस्सेदारी करें। यह व्यापक रूप से स्वीकार किया जाता है कि भारतीय आबादी के एक बड़े हिस्से, विशेष रूप से जनजातीय समुदायों को पिछले 6 दशकों में कार्यान्वित विकास परियोजनाओं का पूरा लाभ नहीं मिला है। ठीक है, बल्कि इस अवधि के दौरान कार्यान्वित विकास परियोजनाओं का उन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। देखिए, भारत सरकार ने वर्ष 2013 में प्रोफेसर वर्जीनियस सासा की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया था। सासा समिति को जनजातीय समुदायों की सामाजिक, आर्थिक, शैक्षिक और स्वास्थ्य स्थिति की जांच करने और उनमें सुधार हेतु उपयुक्त हस्तक्षेपकारी उपायों की सिफारिश करने का कार्यभार सौंपा गया था। समिति ने मई 2014 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.